नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सत्र के प्रारम में विपक्स के साथियों के साथ हमारी विचर भी मर्स होता है हमारी मेंटिमूं से चर्था करती है इस बार भी इस प्रकार की सारी प्रक्रियां कर ली गई है और आपके माध्यम से में सार्वजिनी कुर्प से हमेशा हमारे सभी सामस्दों से आगर करता हूँ लोक्तंत्र के मंदीर जन आकांग्शाओं के लिए विशित भारत की नीवत को अधिक मजबूत बनाने के लिए बहत महत्वपुर्ण मंच है मैं सभी मान्य सामस्दों से आगर कर रहा हूँ कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी भील रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आए और उन सुझावों के द्वारा क्योंकि जब एक सामस्द सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत उत्तम तत्तो होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उससे मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से आगर करता हूँ और अगर मैं बरतमान चुनाओं नतीजों के आधार पर कहूँ तो जो विपक्ष में बैटे हुए साती है ये उनके लिए गोल्डन ऑपरजिनिटी है इस सत्र में पराजय का गुसा निकालने की उज़ना बनाने के बजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नौ साल से चलाई गई नकारतमक्ता की प्रवुति को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारतमक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरब देखने का दृष्टकौन बदलेगा उनके लिए नया द्वार खुल सकता है और वो विपश में हैं तो भी उनको एक अच्छे एड़वाई दे रहा हूँ कि आईए सकारातमक्त बिशार लेकर के आईए अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला लेकर करके आईए हर किसे का भविश उजवन है नराश होने की जरूत नहीं है लेकिन किप्रा करके बहार के पराइजे का गुश्ण सदन में मत उतारना हताशा नराशा होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुझन को करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत बनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुभों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोद के विले विरोद का तरीका छोड़िए देश इत्मे सकारात्मक चीजों का साथ दीजिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमद में बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं कर्बद्य प्रार्षना करता रहा हूँ कि सदन में सहयोग दीजिए आज मैं राजिनितिक देश्टिकोर से भी कहना चाहता हूँ कि आपका भी भला इसम है कि आप देश को सकारत्वक्ता का संदेश के आपकी छबी नफरत की और नकारत्वक्ता की बने वो लोकतंतर के लिए अच्छा नहीं है लोकतंतर में विपक्ष भी इतना ही महत्वपुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोकतंतर की भलाई के लिए मैं फिर से एक मार अपनी ये भावना को प्रकट करता हूँ 2047 अब बेश विश्चिद होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता है समझे